सफ़र की हद वहाँ तक है जहाँ तक कि कुछ निशान रहे, चले चलो वहाँ तक जहाँ तक कि ये आसमान रहे। वो सफ़र ही क्या जहाँ दो कदम चले और मंजिल मिल गई। मज़ा तो तब है चलने का कि जब पैरों में कुछ थकान रहे। नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 24 नवंबर के CURRENT AFFAIRS पे। आज देखिए टोटल हम 10 CURrent AFFAIRS पे डिस्कस करेंगे और इसके बाद जो है इस वीडियो के लास्ट में हम टोटल पाँच क्वेश्चन ऑफ द डे पे डिस्कस करेंगे और इसमें पिछले पुराने CURrent AFFAIRS को रिवाइज करेंगे। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो को ध्यान से लीजिए क्योंकि आपको इन पांचों प्रश्नों का उत्तर देना है। और देखिए इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसका PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको आज के CURrent AFFAIRS के PDF की लिंक मिल जाएगी और नीचे मेरे facebook पेज और teligram channel का भी लिंक मिल जाएगा। तो इन दोनों को भी आप ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे भी आपको जीएस और CURrent AFFAIRS के अपडेट मिलते रहते हैं। और देखिए अगर आप ऐसे ही वीडियोस का ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं इस चैनल से तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर प्रेस करना मत भूलिए और वीडियो को लाइक करके इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, लेकिन इससे पहले हम बात करते हैं कल के CURrent AFFAIRS सेशन के दौरान पूछे गए क्वेश्चन ऑफ डे के सही उत्तरों की। देखिए कल मैंने जो पहला प्रश्न पूछा था आपसे ये था कि हाल ही में कौन से भारतीय पहलवान पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में विश्व के नंबर एक खिलाड़ी बन गए हैं। तो देखिए इनका नाम है बजरंग पुनिया। और अगला प्रश्न था कल का क्वेश्चन ऑफ डे का कि भारत और सिंगापुर के बीच में सिमबैक्स यानी कि Singapore India maritime bilateral exercise यानी कि युद्ध अभ्यास का पच्चीसवां संस्करण कहाँ पे आयोजित किया गया। तो देखिए इसका आयोजन जो भारत में हुआ था। और अगला प्रश्न था कि हाल ही में किसे भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग यानी कि कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। तो देखिए इनका नाम है अशोक कुमार गुप्ता। और अगला प्रश्न था कल के क्वेश्चन ऑफ डे का कि हाल ही में किसे या फिर किन्हें केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड का नया सदस्य नियुक्त किया गया है। तो देखिए तीन व्यक्तियों की नियुक्ति हुई है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड में सदस्य के रूप में। इनका नाम है पी के दास, अखिलेश रंजन और नीना कुमारी। और कल के क्वेश्चन ऑफ डे का आखिरी प्रश्न था कि हाल ही में किस व्यक्ति को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur से सम्मानित किया गया। तो देखिए इनका नाम है जवाहरलाल सरीन। तो ये सभी पॉइंट्स याद रखिए। देखिए मैं उन सभी प्रश्नों को जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं क्वेश्चन ऑफ डे में रिवाइज करा देता हूँ ताकि आपको जो है रिफ्रेश हो जाए, आपको याद रहे, एग्जाम में जो है तुरंत आप, आपके दिमाग में क्लिक कर जाए कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। अब बात कर लेते हैं हम आज के CURrent AFFAIRS पे। देखिए आज के CURrent AFFAIRS का जो पहला प्रश्न है यह है कि हाल ही में किसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। तो देखिए इनका नाम है जायस मसुया, ये आपकी जायस मसुया जी हैं। और देखिए इन्होंने स्थान लिया है एरिक सोलहिम का। और देखिए आपको एक काम करना है, अभी कॉपी और कलम उठाना है, आपको जो है ये प्रश्न कहीं अलग से नोट कर लेना है क्योंकि इस बार की सभी परीक्षाओं में निश्चित रूप से पूछा जाएगा। तो एक बार फिर से बता देता हूँ, देखिए जायस मसुया को हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के कार्यकारी निदेशक के रूप में अपॉइंट किया गया है और इन्होंने इस पद पर स्थान लिया है एरिक सोलहिम का। अब थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं यूएनईपी की यानी कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम की।
देखिए ये एब्रीवेशन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। यूएनईपी का पूरा नाम क्या है? तो देखिए यूएनईपी का पूरा नाम है यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम। और देखिए यूएनईपी की स्थापना जो है ये पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर की गई थी और इसका मुख्यालय जो है नैरोबी केन्या में है और इसका मुख्यालय भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। और देखिए जो आपका यूएनईपी है यानी कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम है, इसको हम प्यार से यूएन एनवायरनमेंट के नाम से भी जानते हैं। तो कहीं कहीं ये नाम भी आपको देखने को मिल सकता है बुक में। और देखिए जो आपका यूएनईपी है ये इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन जो है ये आपका है यूनाइटेड नेशंस यानी कि संयुक्त राष्ट्र। तो ये सभी चीज़ें याद रखना आपको यूएनईपी के बारे में। और दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस अभिनेता को सयाजी रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो देखिए ये अभिनेता आपके हैं अमिताभ बच्चन। तो आपको याद रखना है एक लाइन में कि अमिताभ बच्चन को हाल ही में सयाजी रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब थोड़ा सा हम इस पुरस्कार के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए जो हमारे बॉलीवुड के सुपरस्टार हैं अमिताभ बच्चन, इनको पूर्व बड़ौदा शासक सयाजी राव गायकवाड़ तीन की याद में जो है स्थापित तीसरे सयाजी रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो ये तीसरा सयाजी रत्न पुरस्कार है जो कि अमिताभ बच्चन को दिया गया है। तो इससे पहले दो व्यक्ति और भी होंगे जिनको ये पुरस्कार दिया जा चुका है। तो देखिए ये दो व्यक्ति कौन कौन से हैं? देखिए इन्फोसिस के जो सह संस्थापक हैं जिनका नाम है एन आर नारायण मूर्ति, इनको और जो प्रसिद्ध उद्योगपति हैं रतन टाटा, इनको जो है इससे पहले जो आपका सयाजी रत्न पुरस्कार है इसे सम्मानित किया जा चुका है। तो अभी हाल ही में याद रखना है कि तीसरे सयाजी रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, इनका नाम है अमिताभ बच्चन। और देखिए तीसरा प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को Mexican order of Aztec eagle से पुरस्कृत किया गया है? तो देखिए ये व्यक्ति आपके हैं प्रोफेसर एस पी गांगुली। देखिए ये लगातार चार पांच प्रश्न आज के जो हैं वो समझ लीजिए आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट हैं। तो एक बार फिर बताता हूँ, हाल ही में जो है Mexican order of Aztec eagle से पुरस्कृत किया गया है प्रोफेसर एस पी गांगुली को। और देखिए जो आपके एस पी गांगुली हैं इनका पूरा नाम है श्यामा प्रसाद गांगुली, ठीक है। और देखिए जो आपके ये प्रोफेसर एस पी गांगुली यानी कि श्यामा प्रसाद गांगुली जी हैं, ये आपके जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय दिल्ली में स्पेनिश और लैटिन अमेरिकी अध्ययन के पूर्व प्रोफेसर रह चुके हैं। और देखिए इस पुरस्कार की बात करें, इसका नाम है Mexican order of Aztec eagle. तो देखिए इसको स्पेनिश भाषा में कहते हैं इस पुरस्कार को आर्डन मैक्सिकाना डेल एगुला एस्टेका। और देखिए ये जो है विदेशी नागरिकों के लिए मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, ये पॉइंट याद रखिएगा। और अब थोड़ा सा मैक्सिको के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए मैक्सिको जो है ये आपका एक नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट का देश है और इसकी लोकेशन अभी मैप में हम देखेंगे। और देखिए मैक्सिको जो है यहाँ के राष्ट्रपति हैं एनरिक पेना नेटो और इसकी कैपिटल है मैक्सिको सिटी और इसकी करेंसी है मैक्सिकन पेसो। और जो आपका नेशनल लैंग्वेज है मैक्सिको का ये आपका स्पेनिश है, ठीक है। तो ये सभी चीज़ याद रखिएगा मैक्सिको के बारे में। और देखिए मैक्सिको की लोकेशन आपको मैं दिखा देता हूँ। देखिए ये आपका वर्ल्ड मैप है, ये आपका जो नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट है यहीं पे आपका मैक्सिको लोकेटेड है। और मैक्सिको की लोकेशन यहाँ पे दिख रही, आपको दिख रहा है छोटा सा मैक्सिको, ठीक है। तो ये मैक्सिको का लोकेशन है नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में। और देखिए जो आपका चौथा प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को व्हाट्सएप इंडिया का प्रमुख नियुक्त किया गया है? तो देखिए व्हाट्सएप इंडिया के प्रमुख अपॉइंट हुए हैं अभिजीत बोस। देखिए आपको बस एक ही लाइन याद रखना है इस फैक्ट में और यही एग्जैक्ट आपको पेपर में छपा हुआ मिल जाएगा, निश्चित रूप से मिलेगा, ठीक है। तो इसको भी अलग से कहीं नोट कर लीजिए। याद रखना आपको कि हाल ही में अभिजीत बोस को व्हाट्सएप इंडिया का प्रमुख अपॉइंट किया गया है।
और देखिए पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में किस देश को ट्रांस बाउंड्री पर्यावरण अपराध का मुकाबला करने के लिए यूएनईपी यानी कि यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार प्राप्त हुआ है। तो देखिए ये पुरस्कार प्राप्त हुआ है भारत को और भारत की एक संस्था है जिसका नाम है वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो, ठीक है। तो इसको ये पुरस्कार दिया गया है। और देखिए जो आपका ये पुरस्कार है ये दिया गया है वन्यजीव अपराध नियंत्रण ब्यूरो को पर्यावरण अपराध रोकथाम में इसके उत्कृष्ट योगदान के लिए। और देखिए इस पुरस्कार के बारे में थोड़ा सा कुछ मुख्य बातें हैं, इनको आप जान लीजिए। देखिए ये जो पुरस्कार है इसको देने के लिए जो आपका यूएनईपी यानी कि संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम है, इसके द्वारा एक चयन समिति का गठन किया जाता है और इसके द्वारा चुनाव किया जाता है कि ये पुरस्कार किसको दिया जाएगा। और देखिए आपका जो ये पुरस्कार है एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार, जिसको हम एशिया एनवायरनमेंट एनफोर्समेंट अवार्ड के नाम से भी जानते हैं, ये जो है पर्यावरण अपराध की रोकथाम में सरकारी अधिकारियों और संस्थानों टीमों के कार्यों में उत्कृष्टता को चिन्हित करता है। और देखिए एक सबसे खास बात जो है एग्जाम के लिए ये ये है कि ये लगातार जो है दूसरी बार, ठीक है, लगातार दूसरी बार संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने भारत को इस पुरस्कार के लिए चुना है। तो ये सभी विशेष फैक्ट याद रखिएगा। और देखिए छठा प्रश्न है कि हाल ही में पेटीएम ने ऑनलाइन बीमा प्रीमियम भुगतान के लिए किस संस्था के साथ साझेदारी की है? तो देखिए इस संस्था का नाम है भारतीय जीवन बीमा निगम। और देखिए एक बहुत ही मज़ेदार मैं आपको बात बताने जा रहा हूँ, अगर आपने एल आई सी में अपना बीमा करवाया है तो आप जो है देखिए आप पेटीएम का लाभ ले सकते हैं। देखिए इस साझेदारी के तहत जो ग्राहक होंगे एल आई सी के यानी कि भारतीय जीवा जीवन बीमा निगम के, ये अपने बीमा का प्रीमियम का भुगतान जो है ये अब तुरंत अपने पेटीएम से कर सकेंगे। जैसा कि आप शॉपिंग करते हैं तो पेटीएम से पेमेंट कर देते हैं, तो ऐसे ही आप अपने एल आई सी का प्रीमियम का भुगतान भी इस पेटीएम के माध्यम से कर सकेंगे इस एग्रीमेंट के बाद से। और देखिए एक सबसे खास बात है कि जो पेटीएम है इसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है 197 कम्युनिकेशन, जिसका मुख्यालय नोएडा उत्तर प्रदेश में है, तो 197 कम्युनिकेशन ने अभी हाल ही में जानकारी दी है कि अब जो है आप पेटीएम के माध्यम से 30 से भी ज़्यादा बीमा कंपनियों का प्रीमियम जो है आसानी से ऑनलाइन भुगतान कर सकते हैं। और देखिए इन 30 कंपनियों में जो मुख्य कंपनियां शामिल है आपकी एल आई सी हैं जो अभी हाल ही में शामिल हुई है, ICICI Prudential life insurance company है, रिलायंस लाइफ है, मैक्स लाइफ इंश्योरेंस है और H D F C life insurance और टाटा ए आई जी है। तो ये सभी प्रमुख कंपनियां हैं जिनके नाम मैंने आपको बता दी हैं। और इनके अलावा जो है टोटल और भी कुछ कंपनियां हैं, यानी कि टोटल 30 कंपनियां हैं जिनमें आप जो है पेटीएम के माध्यम से बीमा कंपनियों को जो है अपने प्रीमियम का भुगतान आप कर सकते हैं। तो ये खास बातें याद रखिएगा। और देखिए पेटीएम की बात कर लेते हैं, पेटीएम के फाउंडर यानी कि संस्थापक हैं विजय शेखर शर्मा और पेटीएम की स्थापना 2010 में की गई थी और इसका जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है आपका है 197 कम्युनिकेशन और पेटीएम का मुख्यालय नोएडा उत्तर प्रदेश इंडिया में है। और ये एग्जाम में कई बार पूछा भी गया कि पेटीएम का मुख्यालय कहाँ पे है, तो यह है उत्तर प्रदेश के नोएडा में, ठीक है, याद रखिए। और देखिए सातवां प्रश्न है कि हाल ही में किस स्थान पर द्विपक्षीय सहयोग पर भारत और लाओस की पीडीआर संयुक्त आयोग की नौवीं बैठक आयोजित की गई। तो देखिए ये प्लेस आपका है लाओस की राजधानी वियनताइन, ठीक है। तो याद रखना है कि लाओस की राजधानी वियनताइन में हाल ही में भारत और लाओस की पीडीआर संयुक्त आयोग की नौवीं बैठक आयोजित की गई है। और देखिए खास बात यह है कि इस बैठक की सह अध्यक्षता लाओस की राजधानी वियनताइन में जो भारत की विदेश मंत्री हैं सुषमा स्वराज और जो लाओस के विदेश मंत्री हैं सलीम मुक्से कोमासित, इनके द्वारा की गई है।
और देखिए इस बैठक में भारत और लाओस के बीच में यानी कि दोनों पक्षों में जो है रक्षा, कृषि, व्यापार और निवेश, विज्ञान और आईटी, ऊर्जा और खनन के क्षेत्र को शामिल करने वाले द्विपक्षीय संबंधों के पूरे तालमेल की समीक्षा की गई। और देखिए जो भारत की विदेश मंत्री हैं सुषमा स्वराज, यहाँ पर इन्होंने जो लाओस के प्रधानमंत्री हैं थोंगलोन सीसोलिथ, इनसे भी मुलाकात की। तो ये सभी विशेष फैक्ट हैं, याद रखिएगा। और लाओस के जो प्रधानमंत्री का नाम याद रखिएगा, इनका नाम है थोंगलोन सीसोलिथ। अब बात कर लेते हैं हम लाओस की। देखिए लाओस जो है अब ये आपका एशिया महाद्वीप का ही एक देश है छोटा सा, और इसकी कैपिटल है वियनताइन और लाओस की करेंसी है लाओ की। और देखिए 2017 के विश्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार लाओस की जो टोटल पॉपुलेशन यह है अड़सठ दशमलव छः लाख और लाओस की जो ऑफिशियल लैंग्वेज है ये आपकी है लाओ। तो ये सभी चीज़ें आपको लाओस के बारे में याद रखनी है। और आठवां प्रश्न है कि हाल ही में उत्तर पूर्वी हिमालय में सींग वाले मेढक की कितनी नई प्रजातियों को खोजा गया है? तो देखिए टोटल चार प्रजातियां अभी मेढक की खोजी गई हैं और इस प्रकार के यूनिक प्रश्न एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। याद रखना आपको कि हाल ही में उत्तर पूर्वी हिमालय में सींग वाले मेढकों की चार नई प्रजातियां खोजी गई हैं और ये प्रजातियां देखिए आपको फोटो भी मैं दिखा रहा हूँ, उसके बारे में डिटेल बताऊंगा फिर। तो देखिए ये आपकी चारों मेढक की प्रजातियां हैं, ठीक है। ये सींग वाले मेढक हैं, हल्का हल्का इनके ऊपर जो है सींग दिखेंगे आपको। और देखिए चौदह साल से रिसर्च चल रहा था इन पर जो है, और इसमें कौन कौन से संस्थान शामिल है। देखिए जो आपके दिल्ली यूनिवर्सिटी है, ठीक है, दिल्ली यूनिवर्सिटी के कुछ बायोलॉजिस्ट शामिल है इसमें, और जो आपका university college of Dublin Ireland है ये भी शामिल है इस रिसर्च में, और जो आपका natural history museum United Kingdom है, इन सभी ने मिलकर इन चारों मेढकों को खोजा है। और देखिए ये जो चारों मेढकों की नई प्रजातियां हैं ये आपकी मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के जंगलों में खोजी गई हैं। और देखिए एक खास बात यह है कि जो ये चारों मेढक इनको बहुत ही प्यारा प्यारा नाम दिया गया है। देखिए आपने आज तक ये रटा होगा कि जो मेढक है इसका साइंटिफिक नेम है राना टिग्रिना, लेकिन ये जो आपके मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के हिमालयन रेंज में खोजे गए मेढक हैं, इनमें जो पहला मेढक है इसका नाम रखा गया है हिमालयन हार्नेट फ्रॉग और इसका साइंटिफिक नेम रखा गया है मोगोफ्रिस हिमालयन। और जो दूसरा मेढक है इसका नाम है Garo white lipped horned frog और इसका नाम रखा गया है मोगोफ्रिस ओरियोक्रिप्टा। और देखिए जो अगला मेढक है इसको yellow spotted white lipped frog रखा गया है इसका नाम, और इसको मोगोफ्रिस फ्लावी पंक्ताता नाम रखा गया, ठीक है। और जो अगला मेढक है इसका नाम है जायंट हिमालयन हार्नेट फ्रॉग और इसको जो है मेगोफ्रिस पेरियोओसा नाम रखा गया इसका। तो ये सभी प्यारे प्यारे नाम रखे गए इन चारों मेढकों के, और इन मेढकों का जो आकार है ये बिल्कुल अलग अलग है। और देखिए इन चारों मेढकों में जो आपका yellow spotted white lipped horned frog है ये सबसे छोटा है इनमें, और इसका आकार जो है ये पाँच दशमलव सात से सात दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। और जबकि जो जायंट हिमालयन हार्नेट फ्रॉग है इनमें सबसे बड़ा है, इसका आकार जो है ये सात दशमलव एक से ग्यारह दशमलव दो सेंटीमीटर तक का है। तो देखिए मैंने डिटेल में इसलिए बता दिया था कि ये कहानी आपके दिमाग में फीड हो जाए और इससे रिलेटेड कोई प्रश्न एग्जाम में पूछ ले। देखिए ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम में क्या पूछेगा कि ये जो चार मेढक खोजे गए हैं इनमें सबसे छोटा कौन है, सबसे बड़ा कौन है, ये कहाँ पे खोजे गए हैं, तो ये मेघालय और अरुणाचल प्रदेश के हिमालयन रेंज में खोजे गए हैं, और इनका नाम क्या क्या है ये सभी जो है इसलिए मैंने आपको बता दिया है। इसको आप जो है एक बार और इस वीडियो को यहीं पर रोक के इसको पूरा पढ़ जाइएगा।
और देखिए नौवां प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय नौसेना ने निम्न में से किस देश से 24 बहुभूमिका वाले M H sixty Romeo Sea Hawk helicopter खरीदने का औपचारिक प्रस्ताव पेश किया है? तो देखिए ये प्रस्ताव भारत की नौसेना ने पेश किया है अमेरिका के साथ। और देखिए भारत जल्द ही इन 24 हेलीकॉप्टरों को खरीद लेगा जिसका नाम है M H sixty Romeo Sea Hawk helicopter. तो ये हेलीकॉप्टर का नाम याद रखना, ये भी एग्जाम में पूछा सकता है। और देखिए जो भारत की नौसेना है ये अपनी नौसेना को मजबूत बनाने के लिए इन 24 बहुभूमिका वाले M H sixty Romeo Sea Hawk पनडुब्बी रोधी हेलीकॉप्टरों को खरीदना चाहता है। और देखिए ये सौदा जो है टोटल लगभग दो अरब डॉलर का होगा, यानी कि अभी ये डील हुआ नहीं है, जब ये डील हो जाएगा तो इसका एग्जैक्ट अमाउंट पता चल जाएगा हमको। तो अभी देखिए यहाँ पे क्या रखना है, यहाँ पे सबसे पहले याद रखना है हेलीकॉप्टर का नाम। इस हेलीकॉप्टर का नाम है M H sixty Romeo Sea Hawk helicopter, जो कि अमेरिका से भारत की नौसेना खरीदेगी। और देखिए दसवां प्रश्न है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारत के पैंसठ भौगोलिक क्षेत्रों के कितने जिलों के लिए शहरी गैस वितरण परियोजनाओं की आधारशिला रखी है? तो देखिए ये टोटल जो पैंसठ भौगोलिक क्षेत्र हैं भारत के, इनके टोटल एक सौ उनतीस जिलों के लिए शहरी गैस वितरण परियोजना की आधारशिला रखी है प्रधानमंत्री मोदी ने हाल ही में। और देखिए ये परियोजनाएं जो है ये पर्यावरण अनुकूल गैस आधारित अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ने की योजना का एक हिस्सा है। और जो आपका ये सिटी गैस वितरण परियोजना है, यानी कि जो आपका जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम सी जी डी कहते हैं, ठीक है, तो सिटी गैस वितरण परियोजना जो है इससे भारत की लगभग आधी आबादी जो है इसके लिए सुविधाजनक, पर्यावरण अनुकूल और सस्ती प्राकृतिक गैस की उपलब्धता जो है ये सुनिश्चित की जाएगी। तो ये सभी विशेष बातें याद रखिएगा इस परियोजना के बारे में। लेकिन सबसे पहले यहाँ पे टू द पॉइंट याद रखना है कि प्रधानमंत्री मोदी ने हाल ही में भारत के पैंसठ भौगोलिक क्षेत्रों के टोटल एक सौ उनतीस जिलों के लिए हाल ही में शहरी गैस वितरण योजना यानी कि सिटी गैस वितरण योजना की आधारशिला रखी है। तो ये थे आज के CURRENT AFFAIRS. अब हम बात कर लेते हैं आज के क्वेश्चन आप देखिए। देखिए आज का पहला प्रश्न आपके लिए है कि हाल ही में कौन यूनिसेफ की सबसे युवा गुडविल एम्बेसडर नामित की गई हैं? इनका नाम कमेंट बॉक्स में बताइए। देखिए आज के जितने भी क्वेश्चन अपडेट हैं ये कल के CURrent AFFAIRS सेशन से लिए गए हैं, तो अगर आपसे एक भी प्रश्न का मिस्टेक हो जाता है तो आप कल का CURrent AFFAIRS देख के तुरंत रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि कल प्रश्नों की संख्या टोटल पंद्रह थी और पंद्रह में से दस प्रश्न ऐसे हैं जो आपके एग्जाम में निश्चित रूप से आएंगे। तो इस प्रश्न का जल्दी से उत्तर बताइए क्या सही उत्तर होगा। और देखिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस देश ने उनसठवां सुब्रत कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट जूनियर जीता है? इसका उत्तर बताइए। और देखिए अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति को इंटरपोल का नया अध्यक्ष निर्वाचित किया गया है? इसका उत्तर बताइए जल्दी से। और अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस व्यक्ति ने फिजी के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली? इसका उत्तर बताइए।
और अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी ने हाल ही में रणजी क्रिकेट में ग्यारह हज़ार रन बनाने का रिकॉर्ड बनाया है? इस प्रश्न का उत्तर बताइए जल्दी से। तो इसी के साथ आज का करंट अफेयर यही समाप्त है। और आपके लिए एक सूचना है, देखिए कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया है सूचकांकों का। तो जो देखिए जितने भी एग्जाम होते हैं इंडिया में, मतलब किसी भी राज्य का एग्जाम हो, तो उनमें जो है सूचकांकों से जुड़े एक न एक प्रश्न जो है जरूर पूछ जाते हैं और मैक्सिमम तीन चार प्रश्न पूछे जाते हैं जो आपका PCS वगैरह का एग्जाम होता है, यूपीएससी का। तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा, उसमें टोटल मैंने आपको बाईस सूचकांकों के बारे में बताया है और इन बाईस में से कम से कम आपको दो से तीन एग्जाम में मिल जाएंगे, दो तीन नंबर का आपका क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। तो सूचकांकों का वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा और उसमें PDF भी है तो PDF भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इसी के साथ आज का करंट अफेयर यही समाप्त करते हैं। और देखिए वीडियो को लाइक करके इसको शेयर करना मत भूलिएगा और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन उनको ऑटोमेटिक और सबसे पहले मिल जाए। और देखिए एक और खास बात है, अगर आप मुझे INSTAGRAM पे फॉलो करना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक करके INSTAGRAM पे मुझे फॉलो कर सकते हैं और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है teligram channel का और facebook पेज का भी लिंक मिल जाएगा, तो इन दोनों को भी आप ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे भी आपको जीएस और करंट अफेयर के अपडेट मिलते रहते हैं। तो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and have a nice day.